हमेशा इंसानों से भरे रहने वाले रेलवे स्टेशन भी हमें भूतों और पिशाचों के होने का एहसास करवा सकते हैं, ये मुझे उसी दिन पता चला था। नमस्कार, आप देख रहे हैं aahat ek anhoni ki कश्यप के साथ। भूत, पिशाच, चुड़ैलों के डरावनी और हैरत अंगेज कहानियां सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को भी जरूर दबाएं नए वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए। आज की हमारी कहानी लिखी है लता जी ने, तो आइए बढ़ते हैं हमारी कहानी की ओर। शर्मन और मैं काफी क्लोज फ्रेंड्स थे, बचपन से ही साथ में रहे और पढ़े थे। उसके पिताजी का ट्रांसफर होने की वजह से तीन साल से हम लोग अलग हो गए थे, लेकिन फोन पर दोनों की रेगुलर बातें होती रहती थी। एक दिन शर्मन ने कहा कि उसे शादी के लिए लड़की देखने जाना है, तो मेरा उसके साथ रहना बहुत जरूरी है। शर्मन जिद करने लगा तो मैं उसे मना न कर सका। जिस दिन उसे लड़की देखने जाना था उसके एक दिन पहले रात को दस बजे मेरी ट्रेन पहुंचने वाली थी। मैंने ट्रेन पकड़ी और रवाना हो गया। ट्रेन का मेरा सफर काफी अच्छा गुजर रहा था। जब ट्रेन ने आधा अंतर काटा होगा तब कुछ कारणवश ट्रेन लेट होने लगी और रात को दस बजे की जगह पर अब ट्रेन दो बजे रात को पहुंचने वाली थी। मैंने शर्मन को फोन करके कह दिया था कि अब तुझे मुझे लेने आने की जरूरत नहीं है, मैं खुद ही आ जाऊंगा। जब मैं स्टेशन पर उतरा तब करीबन ढाई बज चुके थे और स्टेशन पर मेरे अलावा और कोई उतरा भी नहीं था। कुछ देर तक इधर उधर देखने के बाद मैंने सोचा कि पहले चाय पी लेता हूं। मैंने वहीं पर प्लेटफॉर्म पर ही एक चाय वाले से चाय ली और मैं चाय की चुस्की ले ही रहा था कि मेरी नजर दूर एक बेंच पर गई जहां मुझे कोई जाना पहचाना बैठा हो ऐसा नजर आया। मैं धीरे धीरे वहां आगे बढ़ा तो देखा कि वो मेरा दोस्त ही था जो मेरे तरफ नहीं बल्कि रेलवे ट्रैक की तरफ नजर किए हुए बैठा था। मैं जैसे ही उसके पास पहुंचा मैंने उससे कहा कि अरे शर्मन, मैंने तुझसे कहा था ना कि मुझे लेने मत आना, तो फिर तू क्यों आया? और आया तो फिर यहां क्यों बैठ गया था, मुझे कॉल क्यों नहीं किया?
तब शर्मन ने सिर्फ इतना कहा कि अरे यार, वो याद ही नहीं रहा कि तुझे कॉल करना था, चल जल्दी से मेरे साथ, बहुत लेट हो गए हैं अपने। ऐसा कहकर उसने मेरी बैग उठा ली और प्लेटफॉर्म से आगे अंधेरे की तरफ तेजी से चलने लगा। मैंने उससे कहा कि अरे भाई, बाहर का रास्ता तो इस तरफ है ना, तू वहां कहाँ जा रहा है? उसने कहा कि यह शॉर्टकट है और यहीं से जाना है। वो मेरा सामान लेकर के वहां से जल्दी से बाहर निकल गया और उसके पीछे पीछे मैं भी बाहर निकल गया। वहां काफी अंधेरा था और शर्मन काफी दूर जाकर के खड़ा हो गया। मैंने उससे कहा कि ये तो क्या कर रहा है और आज एकदम स्ट्रेंज क्यों लग रहा है तेरे साथ। उतने में एक डरावना सा पिशाचनुमा आदमी मेरे सामने आकर के खड़ा हो गया और कहने लगा कि मैं शर्मन नहीं, तेरी मौत हूं। ऐसा कहते ही उसने मेरा गला दबा दिया और मैं अपने आप को छुड़ाने की नाकामयाब कोशिश करने लगा। मुझे लगा कि मैं अब मर ही जाऊंगा। तभी एक तेज कार ने उस आदमी को साइड से टक्कर मारी, जिसकी वजह से मैं उसकी गिरफ्त से छूट गया और वो और कोई नहीं बल्कि मेरा दोस्त शर्मन ही था जो मेरी जान बचाने आया था। वो पिशाच टक्कर लगने के बाद वहां से गायब हो गया और शर्मन ने मुझे तुरंत कार में बिठाया। मैंने कार में बैठने के बाद उसे आगे का किस्सा सुनाया। तब शर्मन ने मुझसे कहा कि जब तूने मुझे स्टेशन आने से मना किया था, मैं तो तभी स्टेशन आ चुका था और गाड़ी लेट होने की वजह से कार में ही सो गया था। पता नहीं अचानक ऐसा लगा जैसे तुझे कोई तकलीफ हो और मैं कार लेकर के इस तरफ आया और तुझे इस हालत में देखा। सच में उस दिन शर्मन के दिल की आवाज ने मेरी जान बचा ली थी उस शैतान से। आज की कहानी में बस इतना ही। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक stay home, stay blessed, thank you.